आज मैं होली स्पेशल मावा और बेसन की गुजिया बना रही हूँ। बेसन की गुजिया बहुत ही स्वादिष्ट होती है, एक बार आप बना कर देखें, इसके सामने सारी गुजिया फीकी पड़ जाएंगी। इसमें आपके हाथ का प्यार भी जुड़ा रहेगा, इसलिए घर में सब ज़्यादा पसंद करेंगे। तो चलिए इस टेस्टी मज़ेदार गुजिया को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले आटा लगाकर तैयार करेंगे। दो कप मैं मैदा ले ले रही हूँ। त्यौहार है, मैदा से बनाएं क्योंकि त्योहारों में घर पर मेहमान भी आते हैं। मैदा से थोड़ा अच्छा टेस्ट आता है, गेहूं के आटे से थोड़ा हेल्दी होता है। अगर आप गेहूं के आटे के गुजिया बनाना चाहते हो तो पहले मैं चैनल पर अपलोड करी हूँ, आप देख सकते हैं। इसमें मैं एक चौथाई कप देसी घी डाल दी हूँ। देसी घी से टेस्ट बहुत अच्छा आता है और गुजिया खस्ता बनती है। इसे दोनों हाथ से मिला ले रही हूँ, तभी तो गुजिया एकदम खस्ता बनेगी। छोटी छोटी बातों पर आप ध्यान देंगे तो आपकी गुजिया बाज़ार से अच्छी बन जाएगी। ऐसे मुट्ठी बांध कर देखें, ऐसे मैदा जुड़ना चाहिए। एक बार और दिखा रही हूँ, ये देखिए इस तरीके से। अगर ऐसे न जुड़े तो एक दो चम्मच घी और डाल सकते हैं, वज़न करने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर टाइट आटा लगाकर मैं तैयार कर ले रही हूँ। अगर आप वज़न से लें तो 250 ग्राम मैदा ले रहे हैं तो इसमें 60 ग्राम घी डाल सकते हैं। मोयन के लिए परफेक्ट रहेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। और थोड़ा-थोड़ा पानी डालें, पानी एकदम से ना डालें, एकदम चिकना आटा लगाकर तैयार कर लें। मैं आटा लगा ली हूँ। लगभग 20 से 25 मिनट के लिए रेस्ट पे रख दे रही हूँ। गीले कपड़े से कवर कर दे रही हूँ। ऊपर से एक बर्तन और लगा दे रही हूँ ताकि इसमें हवा ना लगे, नहीं तो आटा सूख जाएगा। रेस्ट पे रख देंगे तो आटा लचीला हो जाता है। अब गैस में मैं एक कढ़ाई रख ली हूँ, इसमें एक चौथाई कप घी डाल दे रही हूँ। 60 ग्राम घी है लगभग। और इसमें मैं आधा कप बेसन डालूंगी। आप चाहें तो सूजी से बना सकते हैं, लेकिन बेसन से ज़्यादा ही अच्छा टेस्ट आता है। और इसे भूनूंगी, लगभग सात आठ मिनट तक भूनेंगे। हल्का घी गर्म हो जाए तब डाल दें। लगातार चलाते हुए भूनेंगे। इसमें मैं एक बड़ा चम्मच भर के सूजी डाल दे रही हूँ। सूजी चाहे मोटी वाली हो या पतली वाली, कैसे भी सूजी डाल सकते हैं। थोड़ा सा ये स्टफिंग जो बना रहे हूँ दानेदार बनेगी। छोटे चम्मच से दो चम्मच है। अब इसे भूनूंगी जब तक इसमें खुशबू ना आने लगे और हल्का सा कलर भी गोल्डन हो जाता है। ये देखिए कलर चेंज हो गया है। आठ मिनट तक भूनी हूँ। जब बेसन भुन जाए तब बाद में एक चम्मच घी और डाल दें, जो मैं डाल दे रही हूँ। इतना घी डालूंगी तो एकदम ये बेसन गीला हो जाएगा, बढ़िया से घी इसमें पता चलेगा। तो आपकी गुजिया बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। पहले घी डाल देंगे तो बेसन बहुत घी सोख लेता है। ये देखिए एक चम्मच डाल दी, इससे काफ़ी गीला हो गया। अब इसका टेस्ट भी बढ़िया हो जाएगा और टेक्सचर भी। इसमें तीन चम्मच काजू और बादाम बारीक काट के डाल दे रही हूँ और आधा कप इसमें नारियल ग्रेट करके डाल दे रही हूँ, सूखा नारियल है।
घर पे सूखा नारियल ले आकर कद्दूकस कर सकते हैं। अगर कद्दूकस न करना चाहें तो छोटा-छोटा टुकड़ा काट कर भी डाल सकते हैं। अब इसमें एक चौथाई चम्मच इलायची का पाउडर, एक चौथाई चम्मच दालचीनी का पाउडर डाली हूँ। बहुत ही बेहतरीन टेस्ट आता है। यदि आपको न पसंद हो तो न डालें, लेकिन एक बार डाल कर देखें। अब मैं इसमें मावा मिलाऊंगी। ये मावा है जो मैं बनाई थी एक लीटर दूध के, एक डेढ़ घंटा पहले बना ली थी मैं, ताकि काम जल्दी हो जाए। आप कम ज़्यादा डाल सकते हैं मावा, घर का बना मावा बहुत ही टेस्टी होता है। त्योहारों में अगर आप बाज़ार से मावा ले आएंगे तो मिलावटी मिलता है। कोई भी चीज़ जब बाज़ार में मांग बढ़ जाती है तो शुद्ध नहीं मिलता है, इसलिए आप अपने घर पे बना सकते हैं, चाहे थोड़ा ही मावा बना लें, आधा लीटर दूध के बना लेंगे, उसमें भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसे मैं बेसन में मिला दे रही हूँ। बेसन गर्म है, इसमें थोड़ा सा और मेल्ट हो जाएगा। अगर एक दो दिन पहले का मावा रहता है थोड़ा कड़ा हो जाता है, क्योंकि घी की वजह से जम जाता है। तो अच्छे तरीके से मिलाकर इसमें मीठा बाद में मिलाएंगे, क्योंकि अभी गर्म है, इसमें हम चीनी डाल देंगे तो चीनी मेल्ट हो जाएगी। एक बर्तन में निकाल ले रहा हूँ, थोड़ा ठंडा होने देंगे दस मिनट बाद, तब इसमें हम मीठा मिलाएंगे। मीठा आप अपनी इच्छा अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, चाहे तो चीनी डाल लें या बूरा भी डाल सकते हैं या तगार डाल लें, जो आपको समय से मिल जाए। तो मैं इसमें पिसी हुई चीनी लगभग एक कप डाल दे रही हूँ। आप बूरा या तगार जो समय से आपके पास उपलब्ध हो या जो आप पसंद करते हो, आपको अच्छा लगता है, उसे डाल सकते हैं। मैं पिसी हुई चीनी डाल दी हूँ, नॉर्मल चीनी घर में पीस ली थी। जब ठंडा हो जाए तभी मिलाएं। गरम गरम में चीनी डाल देंगे तो चीनी गल जाती है, तो ये मिक्स पतला हो जाएगा, पानी छोड़ देगा। अब देखिए मिक्स इतना सॉफ्ट है कि लड्डू की तरह बन रहा है। मावा और घी की वजह से एकदम सॉफ्ट है, बहुत ही स्वादिष्ट बना हुआ है। इसे तो बच्चे ऐसे ही खा जाएंगे, इतना बढ़िया लगता है, बड़े भी पसंद करेंगे। स्टफिंग जितना ही टेस्टी बनाएंगे आपकी गुजिया उतना ही अच्छी बनेगी। तो बीस पच्चीस मिनट हो गया, हमारा आटा भी रेस्ट करके तैयार हो गया है। रेस्ट के बाद इसे मसल कर तब बेलें। चाहे तो आप छोटी-छोटी लोई बनाकर भी बेल सकते हैं, या तो एक बड़ी सी लोई बना लें, चकले के बराबर बेल कर कटोरी से काट कर भी बना सकते हैं। तब गुजिया सारी बराबर बनेंगी, छोटी बड़ी नहीं बनेगी। इसे हम फिर से कवर कर देंगे ताकि ये सूखे ना। चकले में थोड़ा सा तेल लगा देंगे। सूखा आटा लगाकर ना बेलें। सूखा आटा लगाकर बेलेंगे जब आप डीप फ्राई करेंगे ना तो आटा उसमें जल जाता है, इसलिए थोड़ा सा तेल लगाकर बेलेंगे। मैदा है, आसानी से बेल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। थोड़ा सा बढ़ा लेंगे और चकला के बराबर इसे बेल लेंगे, थोड़ा पतला हो जाए। जैसे डेली रोटी बनाते हैं खाने के लिए, उससे थोड़ा पतला बनाएं।
तो आपके पास कोई छोटी सी कटोरी हो या ग्लास हो, उससे काट सकते हैं, बहुत मोटा नहीं आप देख सकते हैं। जैसे बड़ी छोटी गुजिया आप बनाना चाहते हो उस तरीके से बर्तन ले लें, छोटा बड़ा आप काट लें। और ये जो आटा बचा हुआ है इसे कवर करके रख देंगे, दोबारा से बेल लेंगे। तो थोड़ा सा एक बार और बेलन से बेल लेंगे, अगर मोटा लगे ना तो थोड़ा सा ऐसे और बेल दें। अगर आप गुजिया के मोल्ड से बना रहे हैं तब कटोरी से काटने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। हाथ से गुजिया मोड़ना चाह रहे हैं, आप चाहते हो कि सारी गुजिया एक बराबर बने तभी कटोरी गिलास से काटें। अब मैं इसमें जो मावा बेसन का मिक्स तैयार करी थी उसे रख दी हूँ। लगभग एक से डेढ़ चम्मच छोटे चम्मच से थोड़ा सा पानी लगा लेंगे ताकि ये खुले ना, और ऐसे चिपका देंगे इसे। पहले अच्छे तरीके से दबाकर तब हाथ से मोड़ेंगे। इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे। बढ़िया से हाथ से दबा दें, उसके बाद इस तरीके से मोड़ दें, दबाएं और मोड़ें, थोड़ा सा प्रेशर देकर ऐसे मोड़ते जाएं। थोड़ा जल्दी हो जाता है। आप चाहें तो गुजिया के मोल्ड से बना सकते हैं। मैं तीन तरीके से आपको बता दूंगी, आगे दो तरीके और बता दे रही हूँ। पहले इसे आप देख लें, बहुत अच्छी डिज़ाइन लगती है और जल्दी हो जाता है। सेम तरीके से देखिए, ऐसे इस तरीके से दबाएं और फोल्ड कर दें, हल्का सा प्रेशर दें, फोल्ड कर दें। बहुत आसानी से बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन बनके तैयार हो जाती है। आप चाहें तो ऐसे बना लें, अगर गुजिया के मोल्ड से बनाना चाहते हो थोड़ी सी बड़ी पूड़ी बेल लें। जितना बड़ा आपका गुजिया का मोल्ड है उससे थोड़ा बड़ी पूड़ी बेल लें। ये देखिए इस तरीके से पानी लगा लेंगे और ये जो मिक्स तैयार करी हूँ उसे डाल दे रही हूँ। जितना आ जाए आसानी से उतना डाल दें, अगर ज़्यादा भरेंगे ना तब ये खुल जाएगा जब आप डीप फ्राई करेंगे तो। मैं डेढ़ चम्मच डाल दी हूँ और इसे ऐसे दबा दे रही हूँ। डिज़ाइन भी बन जाती है, बहुत आसानी से गुजिया तैयार हो जाती है। अगर यह वीडियो आपको ज़रा से भी अच्छी लगे तो अपने फैमिली और मित्रों में ज़रूर शेयर करें। एक बार आप होली पर ट्राई करें, बेसन वाली गुजिया बहुत ही टेस्टी बनती है। और वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक भी कर दीजिएगा। एक तरीका और बता दे रही हूँ, इसमें एक चम्मच डाली हूँ, साइड में करके थोड़ा सा पानी लगा लें और इसे फोल्ड कर दें, ऐसे दबा दें अच्छे तरीके से। उसके बाद ऐसे एक फोक ले लें, उससे थोड़ा सा प्रेशर दे देंगे, बढ़िया डिज़ाइन बन जाएगी। देखने में भी अच्छा लगेगा, गुजिया आपकी खुलेगी नहीं। सारी गुजिया बनाकर गीले कपड़े के नीचे कवर कर दें, नहीं तो सूख जाएगी। बढ़िया डिज़ाइन बन गई, अच्छी लग रही है। तो चलती हूँ गैस की तरफ। गैस पे मैं तेल चढ़ाई हूँ, मीडियम गरम तेल है।
पहले अच्छे तरीके से तेल गरम करके गैस का फ्लेम लो मीडियम करके तलें, क्योंकि गुजिया थोड़ा पतली है, गैस का फ्लेम हाई रहेगा तो जल्दी से कलर आ जाएगा, लेकिन खस्ता नहीं बनेगी आपकी गुजिया। थोड़ा सा सीख जाए तो अलट पलट दें। ये देखें, ये गुजिया खुल गई है। इसका मिक्स तेल में निकल जाएगा तो जल जाएगा, सारी गुजिया पर काला काला निशान बन जाएगा। इसको मैं निकाल दी हूँ, अलग कर दी हूँ, बाद में तल लूँगी। जो गुजिया खुल जाए उसे अलग रख दें, लास्ट में तल लें। तो बढ़िया कलर आ गया है। इसे मैं निकाल ले रही हूँ। सेम तरीके से सारी गुजिया आप बना सकते हैं। इस वीडियो को आप कहाँ से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें प्लीज़। मैं आप सबसे अपील कर रही हूँ, आप लोग प्यारा प्यारा सा कमेंट करते हैं तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैं सेम तरीके से दोबारा से तल ले रही हूँ। आप कम ज़्यादा बना सकते हैं, जिस हिसाब से आपको बनाना हो उसी हिसाब से सामान ले सकते हैं। तो गुजिया तल के मैं तैयार कर ली हूँ। आप होली पर ज़रूर ट्राई करें, बड़े और बच्चे सभी पसंद करते हैं। एक बार बेसन वाली गुजिया आप बना कर देखें, थोड़ा सा मावा डाल देंगे तब भी अच्छा लगेगा। यदि आप मावा न डालना चाहते हो तो न डालें, जो सूखा नारियल ग्रेट करके मैं डाली हूँ उसे थोड़ा ज़्यादा कर लेंगे, थोड़ा और ज़्यादा डाल देंगे तो मावा डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैं एक थाली में गुजिया लगा ली हूँ। इस गुजिया को कम से कम 15 से 20 दिन रख कर आप खा सकते हैं। बिल्कुल खस्ता बनी हुई है, मैं तोड़ के दिखा रही हूँ। ये देखें, एकदम खस्ता गुजिया बनी है। तो मिलती हूँ ऐसे एक नई रेसिपी के साथ।